Hello students, hi, welcome back to my channel Learning with Divya. Today we talked about some very important topic that is food preservation. आज हम Food Preservation पढ़ेंगे। इससे पहले भी मैंने अपने चैनल पर Food Preservation पढ़ाया है। जो न्यू स्टूडेंट्स हैं वो आज यहाँ पर फिर से इस टॉपिक को समझ लीजिए और जो पुराने स्टूडेंट्स हैं उनका एक रिवीजन हो जाएगा। और फिर आज हम इसी से रिलेटेड यहाँ पर Food Preservation टॉपिक से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो भी लास्ट में करेंगे। So keep watching the video, last तक वीडियो देखिएगा और फिर अपना फीडबैक दीजिएगा। तो सबसे पहले तो आप जान लीजिए what is food preservation. Food preservation क्या है, मतलब खाद्य संरक्षण, भोजन को प्रिजर्व करना। तो Food Preservation एक प्रोसेस है स्टूडेंट्स जिसके थ्रू आप क्या करते हैं, फूड को शॉर्ट टाइम के लिए या लॉन्ग टाइम के लिए, मतलब छोटी या लंबी समय अवधि के लिए खराब होने से सुरक्षा प्रदान करते हैं, खराब होने से बचाते हैं, फूड को प्रिजर्व करके रखते हैं, उसे ही हम Food Preservation कहते हैं। फूड प्रिजर्व करने से क्या होता है या फूड प्रिजर्व क्यों किया जाता है? अगर हम अच्छी तरीके से फूड को प्रिजर्व करते हैं तो जो फूड का कलर है, जो टेस्ट है, जो उसमें न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं, उनको भी एज इट इज प्रिजर्व कर सकते हैं या उनको भी Food Preservation के थ्रू एज इट इज यथासंभव संरक्षित रखा जा सकता है। किन को? फूड के कलर को, टेस्ट को, उसमें जो न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं उन सभी को आप प्रिजर्व कर सकते हैं। तो ये तो बात हुई Food Preservation की। Food Preservation की एक समझ लीजिए नॉर्मल सी आपने इंट्रोडक्शन समझ लिया, ठीक है। नेक्स्ट हम क्या बात करेंगे, प्रिंसिपल्स ऑफ Food Preservation. खाद्य संरक्षण के कुछ सिद्धांत हैं, आज हम उन सिद्धांत के बारे में भी जानेंगे, उनकी बात कर लेते हैं। चलिए वो सिद्धांत क्या है देख लीजिए, जिसमें सबसे पहला है स्टूडेंट आपके डिस्ट्रॉइंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म। मतलब सबसे पहला प्रिंसिपल है सूक्ष्म जीवाणुओं को नष्ट करना। फूड में जो आपके माइक्रो ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं जिसकी वजह से आपका जो फूड है वो खराब हो जाता है, सड़ जाता है, तो उनको ही खत्म कर देना, उन सूक्ष्म जीवाणुओं को ही नष्ट कर देना, लाइक बैक्टीरियाज हैं, कुछ भी जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म है आपके फूड में पाया जा रहा है, तो उसको एक आप इस तरीके से प्रिजर्व करते हैं फूड को कि उसमें जो सूक्ष्म जीवाणु हैं वो बिल्कुल नष्ट हो जाते हैं। सेकेंड है आपके stopping the reactions of micro organism, सूक्ष्म जीवाणुओं की अभिक्रिया को रोकना, ठीक है, या उसमें विलंब, मतलब उसमें देरी उत्पन्न करना कि जो आपके माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो फूड में एक्टिवेट ना हो पाए, एक्टिविटी ना कर पाए, मल्टीप्लाई ना हो पाए, जिसकी वजह से आपका फूड खराब हो जाए। बैक्टीरियाज क्या करते हैं, फूड में मल्टीप्लाई होते हैं, फूड में एक्टिविटीज करने लगते हैं, रिएक्शंस करने लगते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, फूड आपका खराब हो जाता है। तो या तो बिल्कुल आप उसको स्टॉप कर दीजिए, अभिक्रिया को रोक दीजिए, या उसमें देरी उत्पन्न कर दीजिए, विलंब उत्पन्न करना। कुछ मेथड्स के थ्रू ये प्रोसेस की जाती है जिससे आपके फूड को सड़ने से, खराब होने से बचाया जा सकता है।
Third one is inhibit enzyme reaction, enzyme की अभिक्रिया को रोकना। एंजाइम के कारण भी आपका जो है भोजन खराब होता है, ठीक है। और ये जो एंजाइम्स होते हैं ये फूड में नेचुरली प्रेजेंट होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक आपने केला लिया, बनाना लिया, एक कच्चा केला आप उसको कुछ दिन के लिए रख दीजिए, वो बिल्कुल पक जाएगा, येलो हो जाएगा, फिर वो सड़ने लगेगा। ये सब एंजाइम्स के कारण होता है, ठीक है। अगर हम एंजाइम्स की ही एक्टिविटी को रोक देंगे, रिएक्शंस को रोक देंगे, तो जो आपका फूड है, खाद्य पदार्थ है, वो सड़ने से बच जाएगा। क्लियर हो गया? तो these are the three principles of food preservation. Next क्या है? Methods of food preservation. अब किस तरह से फूड को प्रिजर्व किया जाता है उन मेथड्स के बारे में हम जानेंगे। तो what are the methods? There are four methods of food preservation, जिसमें नंबर वन पर है आपके प्रिजर्वेशन बाय कूलिंग। देखिए कूलिंग मेथड जो होता है, आप भोज्य पदार्थ नॉर्मली अगर आप घर में देखते हैं तो फूड पदार्थों को संरक्षण करने का जो एक सबसे इंपॉर्टेंट होता है वो होता है उसमें से उसकी नमी को, ह्यूमिडिटी को, आर्द्रता को हटाना, ठीक है। जैसे हमने दाल है या गेहूं है, आपने देखा हार्वेस्टिंग होती है बहुत बड़े पैमाने पर, गेहूं धान वगैरह खेत है, तो उसको प्रिजर्व किया जाता है। उसमें से क्या करा जाता है, बिल्कुल उन्हें सुखा लिया जाता है, नमी बिल्कुल खत्म कर दी जाती है। बट बाय कूलिंग मेथड, ये एक ऐसा मेथड है, कुछ फूड प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं जिनमें से अगर आप उनकी नमी हटा देंगे तो वो खराब हो जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल आपके मीट हो गया, एग हो गया, तो ये ऐसे फूड प्रोडक्ट्स होते हैं, या आपके मिल्क हो गया, कि इनकी जो नमी है, इनकी जो आर्द्रता है फूड प्रोडक्ट्स की बनी रहनी चाहिए। जैसे आपके सब्जियां हैं, ठीक है, तो अगर आप इनकी आर्द्रता बनाए रखना चाहते हैं तो उसके लिए कूलिंग मेथड्स का यूज़ किया जाता है। घर में आप रेफ्रिजरेटर्स का यूज़ करते हैं, और अगर हम बड़े पैमाने पर बात करें, इंडस्ट्रियल लेवल पर बात करते हैं, तो कोल्ड स्टोरेज आपने देखे होंगे, चिल स्टोरेज देखे होंगे, जहां पर बड़े पैमाने पर फूड की आर्द्रता बनाई रखी जाती है, उनकी जो ह्यूमिडिटी है वो उसमें बनी रहे, ठीक है, जिससे जो है पदार्थ, जो फूड प्रोडक्ट्स है वो सड़े नहीं, खराब ना हो। तो ये आपके आ, इसके एग्जाम्पल्स हो गए। इसमें एग्जाम्पल्स आप बहुत से ले सकते हैं। आपका आटा है गुथा हुआ, कच्ची व पक्की सब्जियां हैं, फ्रूट्स हैं, दूध हो गया, एग हो गया, आपके मीट हो गया जो नॉनवेज खाते हैं, ये सब इस मेथड के थ्रू प्रिजर्व किए जा सकते हैं। Okay, second one is preservation by heat. अब यहाँ पर किसके थ्रू हमें प्रिजर्वेशन देनी है? हीट के थ्रू। नॉर्मली आपका जो रूम टेम्परेचर होता है, इस पर जो वायरस और बैक्टीरियाज होते हैं, सॉरी बैक्टीरिया जो एंजाइम होते हैं फूड में, वो बहुत तेजी से ग्रोथ करते हैं, बहुत तेजी से वृद्धि करते हैं और एक्टिव रहते हैं, ठीक है, रिएक्शंस करते हैं। तो अगर हम फूड का टेम्परेचर बढ़ा दें, मतलब फूड को पका दें, तो वो जो बैक्टीरियाज होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं, वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म खत्म हो जाते हैं और आपका फूड जो है वो प्रिजर्व हो जाता है।
इसमें कुछ आपके मेथड्स यूज करे जाते हैं कुछ स्पेशल आइटम्स के लिए, जैसे पाश्चराइजेशन किया जाता है, स्टेरिलाइजेशन किया जाता है। ये दो मेथड आपके आते हैं प्रिजर्वेशन बाय हीट में। पाश्चराइज्ड मिल्क आता है, आपने दूध देखा है जो पैकेट में दूध आता है, गर्मियों में भी आप घर में भी नॉर्मल दूध को बार बार उबालते हैं और फिर उसको रेफ्रिजरेट करते हैं, ठीक है। तो और सब्जियों को आप पका के रखते हैं, तो ये सब प्रिजर्वेशन बाय हीट है, जिसमें आप क्या कर रहे हैं, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, जो एंजाइम्स हैं, उनकी एक्टिविटीज को रोक दे रहे हैं, ठीक है। पाश्चराइजेशन का मेथड तो आपके मुख्य रूप से दूध के लिए ही किया जाता है। देन इसके अलावा आपके सेकंड मेथड है स्टेरिलाइजेशन, इसमें भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म की एक्टिविटीज को नष्ट किया जाता है। और फिर फूड को, जो आपके डिब्बा बंद फूड होते हैं, बॉटल में जो फूड मिलता है, वो स्टेरिलाइजेशन के मेथड के थ्रू मिलता है। समझ में आ गए दोनों method. Next one is preservation by dehydration, जिसकी मैं सबसे पहले बात कर रही थी, बिल्कुल नमी को सुखा देना। जैसे आप अनाज जो है, आप कृषि प्रधान देश है भारत, ये तो आपको पता ही है, तो आपको गेहूं है, धान है, दालें हैं, जिसमें बिल्कुल भी नमी नहीं होनी चाहिए, मेवा है, इन सबको आप प्राकृतिक रूप से सुखाते हैं, बिल्कुल धूप में सुखाते हैं, एकदम नमी इनके सुखा देते हैं और फिर इनको प्रिजर्व करते हैं। जैसे नॉर्मली अभी घर में चिप्स वगैरह बनाए जाते हैं ना, पापड़ बनाए जाते हैं, तो ये सब आपके डिहाइड्रेशन के मेथड के थ्रू प्रिजर्व किए जाते हैं। And the last one is preservation by chemicals. Chemicals कुछ ऐसे होते हैं स्टूडेंट्स जिसके थ्रू फूड को लॉन्ग टर्म के लिए प्रिजर्व किया जा सकता है। ये जो केमिकल्स होते हैं, ये जो फूड होता है उसमें जो भी आपके बैक्टीरियाज हैं, यीस्ट हैं, इन सबको या तो ख़त्म कर देते हैं या इनकी एक्टिविटीज़ को कुछ अलग तरीके से इंक्रीज कर देते हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पर मैं आपको केमिकल्स बताने जा रही हूँ, फूड प्रिजर्वेटिव्स बताने जा रही हूँ, जिनका यूज़ किया जाता है, घरों में भी किया जाता है और बड़े इंडस्ट्रियल पैमाने पर भी किया जाता है। वो फूड प्रिजर्वेटिव्स आप जानेंगे, ठीक है। ये ऐसे केमिकल्स होते हैं जो फूड की रक्षा करते हैं, किससे? बैक्टीरिया से करते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो भी है उससे फूड की रक्षा करते हैं। जिसमें सबसे पहला है आपका सोडियम मेटाबाइसल्फाइड। यहाँ पर आप देख लीजिए, number one is food preservatives by chemical method. Sodium metabisulphite, इसका फॉर्मूला होता है students N A two, N A two S two O five, okay. तो ये है सोडियम मेटाबाइसल्फ मेटाबाइसल्फाइड। इसका जो यूज़ है वो जैम में, सॉस में और आपके जो अचार पिकल्स वगैरह बनते हैं उसको प्रिजर्व करने के लिए किया जा सकता है, किया जाता है, जा सकता नहीं, किया जाता है, ठीक है। Now the second one is sodium benzoate. Sodium benzoate जो है ये सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला प्रिजर्वेटिव्स है, केमिकल प्रिजर्वेटिव्स है, जिसका जो यूज़ है वो आपके सॉफ्ट ड्रिंक्स और एसिडिक फूड मतलब पिकल्स वगैरह में किया जाता है, ठीक है। और जो आपके सॉफ्ट ड्रिंक्स मार्केट में मिलते हैं उसमें किया जाता है सोडियम बेंजोइट का यूज़। बहुत ही नॉर्मल और बहुत ज़्यादा पॉपुलर है ये, ठीक है, यूज़ किया जाने वाला chemical preservatives. Third one is आपके आ जाता है यहाँ पर सॉर्बिक एसिड, ये है सॉर्बिक एसिड, या इससे आप इसके सॉल्ट्स भी यूज़ कर सकते हैं। तो सोडियम और पोटेशियम सॉर्बेट का अत्यधिक प्रयोग किया जाता है कुछ भोज्य पदार्थों में, जिससे उसमें ईस्ट है, फफूंदी है, इनकी वृद्धियों को, जो ग्रोथ है उसको रोका जा सके। जैसे आपके चीज़ हो गया, ठीक है, पका खाना हो गया जो आपको पैकेट में फूड मिलता है, पिकल्स हो गए, मीट हो गया, मछली उत्पादन, जहाँ मछली पे जहाँ पे आपके पैक की जाती है फिशेस वगैरह, उसमें इसका यूज़ किया जाता है। And the last one is epoxides, ये हो गया। इसमें आपके एथिलीन और प्रोपिलीन एपोक्साइड्स जो कम नमी युक्त खाद्य पदार्थ होते हैं, ठीक है, जिसमें नमी कम होती है, उसके लिए बहुत ही बढ़िया प्रिजर्वेटिव्स होते हैं। जैसे आपके मसाले हो गए, इनमें इस प्रिजर्वेटिव का, केमिकल प्रिजर्वेटिव्स का यूज़ किया जाता है, एपोक्साइड्स का। क्लियर हो गई बात आपको? तो ये कुछ केमिकल फूड प्रिजर्वेटिव्स हैं जो मैंने यहाँ पर इंपॉर्टेंट समझे हैं आपको बताने स्टूडेंट्स, तो इन्हें आपको जानना भी जरूरी है। सोडियम बेंजोएट हो गया, सॉर्बिक एसिड हो गया, एपॉक्साइड्स हो गया, या आपके सोडियम मेटा बाइसल्फाइड हो गया। क्लियर हो गई? अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं क्या है। अब यहाँ पर आप कुछ क्वेश्चन करेंगे। नंबर वन क्वेश्चन इज, खाद्य पदार्थों के परिरक्षण मतलब वही प्रिजर्वेशन हेतु निम्न में से किस रसायन को यूज किया जाता है, प्रयुक्त किया जाता है? या आप इस क्वेश्चन को ऐसे भी आपसे पूछा जा सकता है कि फल, हाँ, फलों के रस को सुरक्षित रखने के लिए, या ये भी पूछा जाता है कि खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखने के लिए या खाने की वस्तुओं को सुरक्षित रखने के लिए किस प्रिजर्वेटिव का यूज होता है। तो सोडियम क्लोराइड है, सोडियम बेंजोइट है, सोडियम टार्ट्रेट है, सोडियम एसीटेट है। तो अभी आपने पढ़ा वो क्या है, सोडियम बेंजोइट है। अगर आपसे पूछ लिया है सॉफ्ट ड्रिंक्स जो फलों के रस है उसे प्रिजर्व करने के लिए सबसे ज्यादा किसका यूज किया जाता है, तो अब भी आपके सोडियम बेंजोइट का किया जाता है। क्लियर हो गया? Now the second question is, खाद्य पदार्थों के परिरक्षण हेतु मतलब प्रिजर्वेशन हेतु निम्नांकित में से कौन सा प्रयुक्त होता है? सोडियम कार्बोनेट, एसिटिलीन, बेंजोइक अम्ल, सोडियम क्लोराइड। तो इसमें आपके ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बेंजोइक एसिड। बेंजोइक एसिड आपके एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड है। ये हल्का होता है, कलरलेस होता है, चमकदार होता है और आपको क्रिस्टल पाउडर के रूप में मिलता है। इसका जो फॉर्मूला होता है स्टूडेंट्स वो C six H five C O O H होता है, ठीक है, बेंजोइक एसिड का। और इसको सोडियम बेंजोइट के रूप में फूड प्रिजर्वेटिव्स में यूज किया जाता है, इसके सॉल्ट्स को, ठीक है, सोडियम बेंजोइट के यूज में, या आप इसको बेंजोइक एसिड भी बोल सकते हैं। तो दोनों तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, आपको पता होना चाहिए। थर्ड वन इज रेफ्रिजरेशन, मतलब प्रशीतन, ठीक है, खाद्य परिरक्षण में, Food preservation में मदद करता है। कैसे मदद करता है? रेफ्रिजरेटर बोल दीजिए, लेकिन प्रशीतन करना मतलब रेफ्रिजरेट करना, रेफ्रिजरेशन करना, वो Food preservation में कैसे मदद करता है? अब वो किसी भी लेवल पर हो सकता है, चाहे घरेलू लेवल पर, डोमेस्टिक लेवल पर, या आपके ब्रॉड लेवल पर, बड़े लेवल पर। कैसे करता है वो? जीवाणुओं को मारकर करता है, जैव रासायनिक अभिक्रिया की दर को कम करके करता है, एंजाइम क्रिया नष्ट करके करता है, खाद्य पदार्थों की बर्फ की परत से ढककर करता है। तो वो आपके जैव रासायनिक अभिक्रिया की दर को कम करके करता है। फूड आपका फ्रिज में भी खराब हो जाता है, अगर आप बहुत लॉन्ग टाइम के लिए फ्रिज में खाना रख के भूल जाएंगे वो भी सड़ जाता है। लेकिन मोस्टली एक दिन के लिए, दो दिन के लिए, हार्डली तीन दिन तक के लिए भी आप रेफ्रिजरेटर में रेफ्रिजरेशन कर सकते हैं, फूड को प्रिजर्व कर सकते हैं। वो क्या करता है, जो आपके बायोकेमिकल जो प्रोसेस है उसकी रेट को कम कर देता है, ठीक है। Now the next question is, निम्न में से कौन सा सामान्य प्रशीतक मतलब रेफ्रिजरेंट, ठीक है, रेफ्रिजरेंट इंग्लिश में बता रही हूं मैं, है, ऐसा कौन सा नॉर्मल रेफ्रिजरेंट है जिसका घरेलू फ्रिज में, घरेलू रेफ्रिजरेटर्स में यूज किया जाता है? वो कौन सा रेफ्रिजरेंट है? नियॉन है, ऑक्सीजन है, फ्रेऑन है, या निम्न में से कोई नहीं? तो वो आपके फ्रेऑन है। नॉर्मल जो घरों में है आपके जो रेफ्रिजरेटर्स होते हैं उनमें जो रेफ्रिजरेंट्स का यूज किया जाता है वो फ्रेऑन है। Now the next question is students, pasteurisation निम्न में से किस विधि द्वारा प्रयोग में लाया जाता है? जो पाश्चराइजेशन का मेथड्स है जो मेनली दूध के लिए, दूध को प्रिजर्व करने के लिए किया जाता है, पैकेट में जो आपके दूध आता है वो पाश्चराइज्ड मिल्क होता है, वो किस मेथड के थ्रू प्रयोग में लाया जाता है? फर्मेंटेशन, डिहाइड्रेशन, हीटिंग या कूलिंग। तो बाय हीटिंग मेथड आपने पढ़ा, दो मेथड्स यूज किए जाते हैं, पाश्चराइजेशन एंड स्टेरिलाइजेशन।
Now the next question is students, sterilization की प्रोसेस में भोजन को किस निश्चित ताप तक गर्म करते हैं? तो on an average 115 degree Fahrenheit, 30 degree Fahrenheit, 212 degree Fahrenheit या 40 डिग्री फ़ारेनहाइट। तो 212 degree Fahrenheit that is 100 degree Celsius. 100 degree Celsius में आपका क्या होता है? वाटर बॉइलिंग टेम्परेचर है। तो स्टेरिलाइजेशन की प्रोसेस में भोजन को एक जो निश्चित ताप है वो आपका 212 डिग्री फ़ारेनहाइट है या 100 डिग्री सेल्सियस होता है, जिसमें आपका वाटर बॉयल होता है और इसी में आप जो है सब्जी वगैरह पकाते हैं और आपके जो एंजाइम्स, जो बैक्टीरियाज हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, वो खत्म हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। ठीक है, दूध को भी आप इसी टेम्परेचर पर हीट करते हैं स्टेरिलाइजेशन के प्रोसेस में, एक ऑन एन एवरेज टेम्परेचर है। Now the next question is, chill storage का तापमान लगभग कितना होता है? 31 degree to 45 degree Fahrenheit, 70 degree Fahrenheit, 60 degree Celsius या 112 डिग्री सेल्सियस। तो 31 टू 45 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, दैट इज 0 डिग्री सेल्सियस। 0 से थोड़ा और ऊपर हो सकता है 4 डिग्री सेल्सियस तक। तो 0 degree Celsius means freezing temperature, जहां पर वाटर बिल्कुल फ्रीज हो जाता है। तो जैसे आपके आइसक्रीम है, चीज़ हो गया, मीट हो गया, इन सबको प्रिजर्व करने के लिए आपके बड़े स्टोर जो ब्रॉड लेवल्स हैं उस पर इसका यूज़ किया जा सकता है, किया जाता ही है कोल्ड स्टोरेज का और चिल स्टोरेज का। कोल्ड स्टोरेज तो आपने देखे हैं, जो आपकी सब्जियां हैं सबसे इंपॉर्टेंट होता है पोटैटो वगैरह, उनको आपके कोल्ड स्टोरेज में रखा जाता है। और चिल स्टोरेज में आपके ये भी आ सकती हैं, सब्जियां हैं, दूध है, अंडा है, पनीर है। अंडा तो नहीं कह सकती मैं, पनीर बोल सकती हूँ, और आपके दूध भी नहीं बोल सकती क्योंकि फ्रीज हो जाएगा, जम जाएगा। तो आइसक्रीम ले सकते हैं हम, सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है चिल स्टोरेज का। So point to be noted student, क्या है मैंने लिखा 32 degree Fahrenheit that is 0 degree Celsius, या 31 टू 45 डिग्री सेल्सियस है, तो ऑन एन एवरेज फ़ारेनहाइट में लिया गया तो 0 degree Celsius to 4 degree Celsius तक हो सकता है। ठीक है, वाटर 0 डिग्री सेल्सियस पर आपके बिल्कुल फ्रीज हो जाता है। तो आइसक्रीम बेस्ट एग्जाम्पल है चिल स्टोरेज का। आपने देखा भी होगा जो आइसक्रीम बेचने आते हैं उनके पास एक चिल स्टोरेज होता भी है। तो दो मेथड हम यूज करते हैं, कोल्ड स्टोरेज और चिल स्टोरेज ब्रॉड लेवल पे, जब बाय किसके होता है method, cooling method. So students, आज की कहानी यहीं पे ख़त्म होती है। मैं वीडियो को रैप अप कर रही हूँ। वीडियो अगर पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। व्यूज़ तो काफ़ी होते हैं बट पता नहीं क्यों लाइक करने में आप लोग कंजूसी कर देते हैं। जो एक थंब का जो इस तरीके से साइन है उसको ब्लू कर दो स्टूडेंट, तो मुझे भी अच्छा लगेगा, मोटिवेशन मिलेगा। और सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन जिन्होंने प्रेस किया हुआ है, नोटिफिकेशन नहीं जा रहा है, कुछ आपके यूट्यूब की प्रॉब्लम है, नहीं जा रहा है नोटिफिकेशन, तो उसको फिर से एक बार पुनः प्रेस कर दीजिएगा, ठीक है, तो हो सकता है नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। चलिए, thank you so much, next video मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक stay safe and stay home. अपना ध्यान रखिए, अपने आसपास सबका ध्यान रखिए। Okay, bye.